नमस्कार दोस्तों, शादी के मंडप में दूल्हे ने एक साथ दो दुल्हन के साथ लिए सात फेरे, एक गर्लफ्रेंड और दूसरी घरवालों की पसंद। सामूहिक विवाह के बारे में आपने जरूर सुना होगा। ऐसे समारोह में कई जोड़े एक साथ शादी करते हैं। आमतौर पर ऐसी जगहों पर शादी के लिए अलग अलग मंडप तैयार किए जाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी ऐसा शादी के बारे में सुना है जहां किसी एक मंडप पर एक दूल्हे ने एक साथ दो दुल्हन के साथ फेरे लिए हों? शायद नहीं। लेकिन ऐसा ही एक अनोखा शादी मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में देखी गई है। एक दुल्हन लड़के की गर्लफ्रेंड थी और दूसरी घरवालों की पसंद। दरअसल ये शादी बैतूल जिले से 40 किलोमीटर दूर डाडोंगरी तहसील के केरिया गांव में हुई। आपको बता दें कि ग्रामीणों के मुताबिक केरिया गांव के आदिवासी युवक संदीप उईके ने दो लड़कियों के साथ शादी की। पहली दुल्हन होशंगाबाद जिले की है और दूसरी घोड़ाडोंगरी तहसील के कोयलारी गांव की है। जानकारी के मुताबिक संदीप भोपाल में पढ़ाई कर रहा था। इस दौरान होशंगाबाद की लड़की से उसकी दोस्ती हो गई और दोस्ती प्यार में बदल गई और फिर बात शादी तक पहुंच गई। इस बीच संदीप के घरवालों ने कोयलारी गांव की दूसरी लड़की के साथ उसकी शादी तय कर दी। इसके बाद पूरा मामला पंचायत तक पहुंच गया। विवाद को खत्म करने के लिए तीनों परिवार ने पंचायत बुलाई। इसमें फैसला लिया गया कि अगर दोनों लड़कियां संदीप के साथ एक साथ रहने के लिए तैयार हैं तो दोनों की शादी लड़के से करा दी जाए। इस फैसले पर दोनों लड़कियां राजी हो गई। संदीप ही शादी दोनों लड़कियों से कर बैठा। आपको बता दें कि इस शादी में तीनों परिवार के लोग पहुंचे। इसके अलावा तीनों के गांव के कई लोग भी इस शादी में मौजूद थे। ये मौका पहली बार हुआ था जब किसी लड़के ने एक साथ दो लड़कियों के साथ फेरे लिए हो। घोड़ाडोंगरी की तहसील मेनका विश्वकर्मा ने तहसीलदार दोस्तों आपको बता दें कि घोड़ाडोंगरी की तहसीलदार मेनका विश्वकर्मा ने बताया कि उन्होंने इस शादी के लिए कोई परमिशन नहीं दी थी। बता दें कि कोरोना काल में इन दिनों शादी के लिए परमिशन लेनी पड़ती है। फिलहाल मामले की जांच चल रही है। तो दोस्तों आप किस खबर के बारे में क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को अपने फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर।